S। Hello दोस्तों, welcome to our channel. आज हम पटवारी के क्वेश्चन करने वाले हैं, जैसा कि आपने थंबनेल पे देखा ही होगा। MP patwari के क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं उसको हम सॉल्व करने वाले हैं। 9 दिसंबर 2017 शिफ्ट फर्स्ट का क्वेश्चन हम करने वाले हैं। जनरल मैथ्स और एप्टीट्यूड का आपका पेपर होगा, उसमें क्या करने वाले हैं और कहाँ से मैंने ये क्वेश्चन लिए हैं, तो एग्जैक्ट मैंने ये जो क्वेश्चन लिए हैं PEB का जो पेपर आया था वहीं से स्क्रीनशॉट लिया है, ताकि आपको पता लगे कि हाँ एग्जैक्ट में यही क्वेश्चन आए थे, कहीं कुछ भी तो नहीं करवा रहे हैं सर, इसलिए मैंने वही क्वेश्चन लिए हैं और इस सीरीज़ को मैं कंटिन्यू रखने वाला हूँ। आने वाले समय में शिफ्ट सेकंड का आएगा, 10 दिसंबर का आएगा, इस तरीके से पेपर आने वाले हैं, तो आपको कंटिन्यू रहना है। स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को, स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। इस क्वेश्चन को आप कर सकते हैं, टू वेरिएबल्स हैं, टू वेरिएबल्स वाली इक्वेशन है, तो इसको सॉल्व करने का तरीका एक ही होता है, एलिमिनेशन मेथड या कह सकते हैं विलोपन मेथड। तो मैं क्या करता हूँ, x के गुणांक को बराबर कर देता हूँ। तो मैं इस इक्वेशन को लूँगा, यहाँ पर 5 से मल्टीप्लाई करूँगा इस इक्वेशन में और इस इक्वेशन में 2 से मल्टीप्लाई करूँगा, ताकि x के जो क्वेश्चन है वो बराबर हो जाए। तो इधर हो जाएगा 5 2 ज़ा 10x plus 5 3 ज़ा 15, 15y equals to 5 8 ज़ा 40। और इधर आ जाएगा मेरे पास 2 से मल्टीप्लाई करना, 2 5 ज़ा 10x plus 2 4 ज़ा 8y equals to 2 13 ज़ा, ये हो जाएगा 26। एक्चुअली मुझे क्या है, इसका थोड़ा इस पेन टाइप का थोड़ा अभी पूरी तरह से कंफर्टेबल नहीं हो पा रहा हूँ मैं, स्टार्ट मंगवाया है मैंने, तो थोड़ा आप भी कोऑपरेट करिएगा, लेकिन एग्जैक्ट क्वेश्चन वही करवा रहा हूँ मैं जो आए गए हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। इसमें क्या करूँगा, सबसे पहले माइनस करूँगा। इसको माइनस करेंगे तो ये तो हो जाएगा 0, लेकिन इसको माइनस करने पर हो जाएगा 7y और 7y equals to हो जाएगा ये 14। ठीक है, तो ये y की वैल्यू यहाँ से अपन निकाल सकते हैं, ये हो जाएगी 2। किस तरीके से, 7 2 ज़ा 14। Y की वैल्यू जब आ जाती है तो मैं इसमें कहीं पे भी इस वैल्यू को रख सकता हूँ। ठीक है, तो 2x plus 3 into 2 कर सकता हूँ, वैल्यू रखना है 8, है ना। तो 2x equals to हो जाएगा 8 माइनस 6, तो 2x equals to हो जाएगा यहाँ पर ये हो जाएगा 2, तो x equals to यहाँ से वैल्यू हो जाएगी 1। तो इस तरीके से अपन वैल्यू निकाल सकते हैं और एग्जैक्ट आपके सामने आंसर भी टिक वाला मिल ही रहा है। ठीक है, इस प्रकार के क्वेश्चन आए थे, आप देख सकते हैं कितने ईजी क्वेश्चन आए थे, लेकिन आपको प्रिपरेशन करनी है इस लेवल की कि छोटे से छोटे या बड़ा से बड़ा क्वेश्चन आप कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऐसा सिंपल क्वेश्चन भी आता है, डायरेक्टली सीधा पूछा जाता है वन लाइनर कि एक बहुभुज जिसकी 8 भुजा है क्या कहलाता है, अष्टभुज। ये साइड्स पॉलीगन क्या कहलाता है, ऑक्टागन। तो ये क्वेश्चन भी आया था। सेकंड नेक्स्ट ये क्वेश्चन है, find the smallest number by which 1575 should be multiplied so that the product is perfect square। जो प्रोडक्ट होना चाहिए वो परफेक्ट स्क्वायर हो जाए। तो इसके लिए एक तरीका, परफेक्ट स्क्वायर कब होता है, जैसे कि 4 एक परफेक्ट स्क्वायर है, क्यों? क्योंकि इसका रूट निकालने पर 2 इंटू 2 के दो जोड़े बनते हैं, जोड़ा जब बना तो इससे अपन 2 इसको बाहर निकाल सकते हैं रूट से, तो एक परफेक्ट स्क्वायर है 4। इस तरीके से अपने को बनाना है। और ये कब बनेगा, जब भी 2 2 के जोड़े एग्जैक्ट मतलब कि 2 2 नंबर के जोड़े बन जाए। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसका करना पड़ेगा फैक्टर, इसके करने पड़ेंगे फैक्टर। तो इसको करते हैं फैक्टर, 5 से इसको कर सकता हूँ मैं, ठीक है। तो 5 3 ज़ा और 5 1 ज़ा 5 5 ज़ा, फिर 5 से करेंगे तो 5 ये हो जाएगा 5 6 ज़ा और 5 3 ज़ा। फिर यहाँ पर करेंगे 7 से 7 9 ज़ा, और ये कर सकते हैं 3 और 3। आप देख सकते हैं एक 3 का जोड़ा बन गया, एक 5 का जोड़ा बन गया, 7 का नहीं बना है, और जिसका जोड़ा नहीं बना है उसको जोड़ा बनाना है, तो इसके लिए मुझे इंटू 7 करना पड़ेगा ताकि जोड़ा बन जाए। तो इस तरीके से यहाँ पर 7 अपना आंसर हो जाएगा, है ना। कोई भी संख्या पूर्ण वर्ग कब होगी, जब पूरे पूरे जोड़े अपने पास बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। इस प्रकार का क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि 8075 को, है ना, 8075 8075 is written as a product of two digit number then the sum of this number is. यदि 8075 को दो अंक की संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिखा जाता है तो इन संख्याओं, दो अंकी, मेरे पास दो अंकी नंबर होना चाहिए, जैसे कि 99 तक, है ना, 99 तक और शुरुआत में 10 तक, यहाँ इस प्रकार से टू डिजिट इनके बीच का नंबर आना चाहिए। उन दोनों नंबर का प्रोडक्ट क्या आना चाहिए, क्या आना चाहिए, 8075। तो एक काम करता हूँ मैं, इसके पहले फैक्टर तो निकालूँ, क्या क्या फैक्टर निकल सकते हैं उस फैक्टर के अकॉर्डिंग मैं उनको एडजस्ट कर लूँगा, ठीक है। तो यहाँ से फैक्टर करते हैं शुरुआत में, इसको लगा दूँ डायरेक्ट 25 से लगा दूँ ताकि आपका ईजी हो जाएगा। 25 3 ज़ा 7 5 बचा 2 22 ज़ा और 5 ज़ा, है ना, इसी अकॉर्डिंग हो रहा है 3, ओके 3 ओके, ठीक है। तो इस तरीके से हो रहा है। अब करते हैं इसको कौन से नंबर से लगा सकते हैं, ये है 3 2 3। इस नंबर को निकालने का तरीका होता है कि इसका किसके स्क्वायर के रूट के आसपास है। अगर उसका आसपास देख लो, जैसे 18 का जो स्क्वायर होता है वो होता है 324, तो उसके अकॉर्डिंग उसके आसपास नंबर को आप ढूंढो ताकि आपको मिल जाए कि किससे डिवाइड होने वाला है। आप ऐसे डिवाइड करते रह जाएंगे, 2 का ट्राई करेंगे, 5 का, 7 का, इस प्रकार से आगे ट्राई करते जाएंगे, 11 का, 13 का। इसके अकॉर्डिंग यहाँ इन दोनों नंबर को देखो, तो 17 से ट्राई करता हूँ तो ये हो जाएगा 17 1 ज़ा, यहाँ से बचा अपने पास 15 और 3, 17 9 ज़ा। तो आप देखेंगे ये नंबर आसानी से मेरे पास आ गया, फैक्टर बन गए। लेकिन यहाँ पर देखो अपने को 2 डिजिट चाहिए, अगर मैं इनका मल्टीप्लाई कर दूँ तो ज़्यादा डिजिट बन जाएंगे। तो मैं क्या करता हूँ, इस 5 50 25 को 5 5 में तोड़ लेता हूँ और इनको ये तोड़ ही रखें, ये प्राइम नंबर ही है। अब प्राइम नंबर में आप देखेंगे इनका मल्टीप्लाई और इनका मल्टीप्लाई 2 डिजिट नंबर बनता है। 17 5 ज़ा 85 और इसी प्रकार से 19 5 ज़ा 95। तो ये नंबर दोनों ही 2 डिजिट के हैं और इन दो नंबर मेरे पास मिल गए। अब इन दो नंबर को क्या करना है, इनका प्लस करना है। तो इनका प्लस इसने मांगा इसलिए इनका प्लस कर लेता हूँ। इनका प्लस करने पर क्या आएगा, 5 5 10 और 9 9 80। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को आपको करना था, थोड़ा सोचना पड़ता है ना, लेकिन हो जाता है। कोई भी क्वेश्चन इतना टफ नहीं होता है, कोई भी क्वेश्चन टफ नहीं होता जब तक सीखा ना हो, है ना। तो आगे करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। कुछ ऐसा क्वेश्चन आया था। अब इस क्वेश्चन को आप कैसे कर सकते हैं, इसमें पूछा है सत्य नहीं है, मतलब not true. ये ध्यान रखना है, क्वेश्चन को हमेशा सही से पढ़ना है। Abdul reads 25 pages of book containing 100 page. 100 page में से 100 पेज में से 25 कौन पढ़ता है, अब्दुल पढ़ता है, ठीक है। अब्दुल को मैंने ए से डिनोट कर दिया, ठीक है। और 2/5 अकबर पढ़ता है, अकबर को मैंने ए के से कितना 2/5, 100 का 2/5 निकालना है, और 2/5 आपको पता होगा कितना होता है, 40, ठीक है, 40 होता है। तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो अब्दुल ने अकबर का आधा पढ़ा, ये क्वेश्चन, अब्दुल ने अकबर से आधा पढ़ा, आधा का पढ़ा, ये तो 15 ही कम है, आधा होता तो 20 होता, मतलब यही यहाँ पर आंसर हो गया। लेकिन सभी को देखें, अकबर ने अब्दुल से अधिक पढ़ा, अकबर ने अब्दुल से अधिक पढ़ा, राइट, ये क्वेश्चन। अकबर ने अब्दुल के दोगुना से 10 कम पढ़े, तो दोगुना से 10 कम पढ़ा है, राइट है बिल्कुल, 25 दूनी 50, 50 से 10 कम, तो ये भी राइट है, ये भी राइट है। लेकिन अपना रॉन्ग कौन सा है, ये वाला, इसलिए मुझे निकालना क्या था, सत्य नहीं है वही, तो इसके अकॉर्डिंग आंसर कौन सा हुआ, ये वाला। इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 2 की पावर 10 का हाफ करना है, 2 की पावर 10 लिखा, इसका हाफ करना है। अब जब भी डिवाइड में एक रूल होता है, जब भी रूल होता है कि जब भी बेस इक्वल हो तो उनकी जो पावर हो वो माइनस हो जाती है, इसकी पावर कुछ नहीं तो 1 1 है, तो यहाँ से हो जाएगा एग्जैक्ट वैल्यू आ जाएगी 2 की पावर 9। हमेशा ध्यान रखना यहाँ पर ऑप्शन कोई भी ऐसा नहीं था कि आप कंफ्यूज करें, लेकिन अगर ये 2 की पावर 5 दे देते तो मेरा मानना ऐसा है कि बहुत सारे बच्चे 2 की पावर 5 लगाकर आ जाते। तो इस गलती में मत रहना, बिल्कुल इस तरीके से सॉल्व करके देख लेना, थोड़ा सा लिख लोगे तो अच्छा रहेगा, टाइम काफ़ी मिलता है आपको, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन चलते हैं। यदि आयत का विकर्ण दे रखा है, एक आयत है, इस आयत को आप देखिए, इसमें विकर्ण दे रखा है, क्या दे रखा है, विकर्ण, है ना। ये विकर्ण दे रखा है 65 का, और अगली एक भुजा दे रखी है 63 की, एक भुजा दे रखी है 63 की, दूसरी भुजा मुझे फाइंड करनी है, है ना, इस तरीके से। तो क्या ये क्या है, ये और ये होता है अपना 90 डिग्री। अब जब राइट एंगल है यहाँ पर ये, तो ये ट्रायंगल भी बन रहा है, और एक पाइथागोरस प्रमेय लगती है जब भी राइट एंगल ट्रायंगल होता है तो क्या होता है कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। हाइपोटेनियस है मेरा 65 का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर, है ना, परपेंडिकुलर क्या है एक्स स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर मतलब 63 का स्क्वायर। तो यहाँ से आप सॉल्व करेंगे तो इसको मैं काम करता हूँ, इधर ले लेता हूँ ताकि हो जाएगा मेरे पास इस तरीके से, ठीक है। आप देखेंगे कि ये a square minus b square formula लग रहा है, तो मैं ए प्लस बी और ए माइनस बी करता हूँ, तो एक बार प्लस करूँगा तो ये हो जाएगा 8 और 120 है, और एक बार माइनस करूँगा तो ये हो जाएगा 2, और मुझे निकालना एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो इन दोनों का मल्टीप्लाई आएगा 256। तो एक्स निकालने के लिए मैं इसका रूट कर दूंगा, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी 16। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। वेरी इजी क्वेश्चन, कुछ ऐसे ही क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं औसत निकालने का तरीका। औसत निकालने के कुछ तरीके होते हैं कि आप या तो इन सबको प्लस करें और इसके बाद जितने भी नंबर हैं उनसे डिवाइड करें, ठीक है। लेकिन एक तरीका और ये है कि आप पहले से ही मान लें, इन्हीं ऑप्शन में से मैं अगर डायरेक्ट मानता तो मैं एग्जैक्टली 20 ही मानता, है ना, और क्योंकि 0 वाला नंबर मानने में आसानी होती है, है ना। ये तो एक तरीका ये है। तो मैं एक काम करता हूँ, 20 मान के देखता हूँ किस प्रकार से। तो जब मैंने 20 मान लिया तो 20 से ये जो 17 है ये कितना कम है, -3। इसी तरह का 20 से +1 है, और इस तरीके से ये +7 है, और ये -2 है, और ये -3 है। अब इनको प्लस करके मैं क्या करने वाला था, 5 से डिवाइड करने वाला था, और उसके अकॉर्डिंग अगर माइनस में आता तो मैं प्लस कर देता, प्लस में आता तो माइनस कर देता इस 20 में। लेकिन यहाँ पर देखिए आप, ये हो जाएगा 2 + 3 5, और 5 और अकॉर्डिंग टू गड़बड़ क्या हुई, 2 3 1 और ये 7 - 2, हाँ 3 3, हाँ ठीक है, ये भी 8 हो गया है और ये भी 8 हो गया है, माइनस का 8 और ये 7 + 1 8, 8 - 8 मतलब 0 बन गया। 0 बन गया मतलब ना तो इसमें से मुझे कुछ बढ़ाना है और ना ही कुछ घटाना है, मतलब मेरा 20 ही क्या हो जाएगा, एवरेज हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को करना है। लेकिन अगर ये मेथड आपको समझ में नहीं आए तो एक ही तरीका है कि आप इन सबको प्लस कर लीजिए, सबसे सबसे बढ़िया, आपके पास टाइम रहता है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, तो उसके अकॉर्डिंग आप कर लीजिए। इन सबका जो सम आने वाला है वो आने वाला है 100, 100 को 5 से आप डिवाइड करेंगे आ जाएगा 20, ठीक है। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को देखते हैं। सबसे पहले इसका रूट निकल सकता है तो रूट निकालिए। 625 जो होता है वो होता है 25 का स्क्वायर, 25 का स्क्वायर होता है, ठीक है। ये रूट निकाल लिया बाहर। अब 125 का निकालने के लिए क्या करेंगे आप, टुकड़ा करना पड़ेगा। तो एक काम करता हूँ, 25 × 5 ये होता है 125, तो 25 तो बाहर निकल जाएगा, है ना। अगर इसको निकालना तो 5, 5 अंदर रह जाएगा, तो 5 √5, तो मेरे यहाँ से बनेगा 5 √5 इक्वल्स टू, अपने पास इक्वल्स टू में ये दे रखा है x upon में √5, √5 से √5 कैंसिल, 5 से 5 टाइम्स ये कैंसिल, तो x की वैल्यू आ गई मेरे पास 5। इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करना, एज ए ईजी क्वेश्चन आने वाला है। आप देख सकते हैं किस प्रकार के अच्छे क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं। ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, थोड़ा सा पजल्ड क्वेश्चन कह सकते हैं उसको अगर आप देखें तो। ऐसे क्वेश्चन भी आने वाले हैं। आपको हर क्वेश्चन के लिए तैयार रहना है, उसके लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। डेली चैप्टर वाइज आप क्वेश्चन करते जाएँ और पेपर लगाते जाएँ। हमेशा रेगुलर रहेंगे तो सारे क्वेश्चन में पेपर में आने वाले जितने भी क्वेश्चन अभी तक आए हैं उन सारे क्वेश्चन को मैं करवा दूंगा यहाँ पर, तो आपका प्रैक्टिस भी यहाँ से हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर कुछ दे रखा है, x into Y 14 दे रखा है, y into Z दे रखा है 10 और z into x दे रखा है अपने पास 35, और मुझे फाइंड करना है x plus y plus z, ठीक है। ये मुझे फाइंड करना है।
तो मैं यहाँ से कैसे वैल्यू निकाल सकता हूँ? देखो इन सब का फैक्टर करो, इन सब का फैक्टर करोगे तो आप प्राइम नंबर बन रहे हैं। यहाँ से देखोगे आप तो ये हो सकता है 2 × 7 या हो सकता है 7 × 2, इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो भी 14 होगा 2, तो x की वैल्यू या तो 2 हो सकती है या फिर 7 हो सकती है, ठीक है। तो x और y की, x की वैल्यू 2 और 7 हो सकती है, y की वैल्यू भी हो सकती है 2 और 7, ठीक है। यहाँ से देखा मैंने, यहाँ से देखा तो 5 2 ज़ा 10 होता है, क्या होता है 5 × 2, तो y की वैल्यू तो 2 हो सकती है या 5 हो सकती है, लेकिन y की वैल्यू 2 ही हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि यहाँ से भी 2 कॉमन और यहाँ से भी 2 कॉमन, यहाँ दोनों जगह 2 2 मिल रहा है, तो y की एग्जैक्ट वैल्यू मुझे मिल गई है 2। Y की अगर वैल्यू मिल गई तो x की वैल्यू भी मिल गई, x की वैल्यू कितनी 7, और z की वैल्यू भी मिल गई कितनी 5। तो अब मेरे पास सारी वैल्यूज आ गई x y z की, तो यहाँ से मैं इसको प्लस करूँगा तो कितनी आ जाएगी 14। ये मेरा आंसर। इस तरीके से लॉजिकली इसका तो मुझे काम ही नहीं पड़ा, आपको बस डायरेक्टली कोडिंग कर लिया आपने, है ना, डिकोड कर लिया, कुछ नहीं किया, ठीक है। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सोचना था और करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक पति और पत्नी की औसत आयु 7 वर्ष पहले 27 थी। एज के क्वेश्चन आप कर लेना, एज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एज के क्वेश्चन आने ही आने हैं और खासकर रेशो से बहुत ज़्यादा आने वाले, जैसे 3:4 का दे रखा कुछ इस तरीके से रेशो से जरूर आएगा। तो रेशो चैप्टर को, रेशो से जो एज चैप्टर होता है उसको कर लेना। चलो इस क्वेश्चन को करते हैं। एक average of husband and his wife, मतलब कि हस्बैंड और वाइफ, हस्बैंड और उसकी वाइफ की जो औसत एज दे रखी है, मतलब कि एवरेज एज जो दे रखी है 27, कब? 7 वर्ष पहले। अगर 27 थी तो मान लो कि 54 होगा, लेकिन ये 7 वर्ष पहले था। अगर मैं इसको अभी प्रेजेंट लाना चाहूँ तो दोनों में 7 7 प्लस होगा, है ना, तो ये हो जाएगा 14 प्लस हो जाएगा, तो मेरे पास प्रेजेंट एज क्या हो जाएगी 68। लेकिन इसी बीच उनका विवाह हुआ था, 27 वर्ष की थी जब उनका विवाह हुआ था, तो विवाह के बाद उनका बच्चा हुआ होगा। ये इस प्रकार से पति पत्नी और उनके पुत्र की औसत आयु कितनी होगी 24। क्यों? क्योंकि उनका एक बच्चा हो गया, ठीक है। तो ये हो गया बच्चा उनका, उन्होंने किया बच्चा उसके पुत्र की, ये चाइल्ड उसका कर दिया, तो ये टोटल कितना हो जाएगा 24 × 3 होना चाहिए, तो कितना होना चाहिए 72। लेकिन अगर उनका कोई चाइल्ड नहीं होता तो 68 होता, लेकिन चाइल्ड है इसलिए 72, मतलब चाइल्ड कितने साल का है एग्जैक्ट वर्तमान में कितना प्लस 4 है, तो ये हो जाएगा अपना आंसर 4। जो चाइल्ड जो होगा, चिल्ड्रन जो होगा उसका बच्चा जो होगा 4 साल का होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एज के क्वेश्चन आप कर लेना, यहाँ से तो कुछ नहीं करना है, लॉजिक लगाना, तो कुछ लॉजिक के क्वेश्चन, ये सारे रीजनिंग के क्वेश्चन मानता हूँ मैं, लेकिन मैथ्स में आए हैं तो अब करवाने पड़ेंगे। तो ये देखो यहाँ से आप लॉजिक देख सकते हो 4 से मल्टीप्लाई, यहाँ से भी आप लॉजिक देख सकते हो 4 से मल्टीप्लाई, तो आपको यहाँ से भी लॉजिक मिल ही जाएगा 4 से मल्टीप्लाई, तो आपका आंसर आ जाएगा 8। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो ये एक ट्रेन के क्वेश्चन भी आने वाले हैं। देखो ये देखने में क्वेश्चन जरूर ऐसा दिख रहा है, लेकिन 3 से 4 सेकंड का क्वेश्चन है अगर आप करो तो। अगर थोड़ा सा लॉजिक सेंस लगा, 300 की डिस्टेंस है, किसकी रेलगाड़ी कितनी है टोटल 300 मीटर लेंथ है, लेंथ ही उसकी डिस्टेंस होती है अगर वो अपने आप को पार कर रही है, और किसी खंभे को पार करना मतलब अपने आप को पार करना होता है, ठीक है। तो ये जो लेंथ है ये 0.4 के हिसाब से, इस लेंथ को किस हिसाब से 0.4 मिनट मैं काम करता, इस मिनट है इतने में पार करती है, और मुझे पार कितना करना है 450 मीटर। अगर 450 को करना है तो मैं 450 को दो बार ब्रेक कर देता हूँ, ये हो जाएगा 300 और 150। 300 को और पार करेगा तो 0.4 और लगेगा उसको। अब 300 को डिस्टेंस को पार करने में 0.4 मिनट लगते हैं, तो उसका हाफ करने में कितना लगेगा 0.2। तो टोटल मेरा टाइम कितना लगा एग्जैक्टली 1.0 मिनट। ये मेरा आंसर आ गया। इस तरीके से आप कर सकते हैं। अगर ये कॉन्सेप्ट ये समझ में नहीं आता है तो आप वही फार्मूला उस फार्मूले से कर सकते हैं, distance equals to S into T जो होता है। इससे किस प्रकार से आप देखेंगे, अपने को डिस्टेंस कितनी है 300 मीटर, और इससे आप लोग पहले निकालनी पड़ेगी क्या, आपको निकालनी पड़ेगी स्पीड, क्योंकि टाइम दे रखा है। टाइम कितना देगा 0.4 मिनट, और जब ये मीटर में दिया तो मुझे इसको सेकंड में लाना पड़ता है, और सेकंड में लाने के लिए 60 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये मेरे पास जो आई है वो स्पीड आई है, क्या आई है स्पीड, और मुझे टोटल डिस्टेंस कितनी पार करनी है 450 प्लस 300 है ना। टोटल अगर डिस्टेंस पार करनी तो वो कितनी करनी है 450 प्लस 300, इतनी मुझे स्पीड, और इस स्पीड से करनी है किससे 300 अपॉन इसको मल्टीप्लाई कर दो, 6 चौक 24 हो जाएगा और 0 हो जाएगा, है ना, 24 है। तो ये मेरा आंसर आ गया। कैसे इसको सॉल्व करके देख लेते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। चलो ये हो जाएगा कितना 750 अपॉन में 300 को मैं ऐसा ही रहने देता हूँ और 24 को ऊपर ले जाता हूँ, इधर माइनस 0 से 0 और 3 से इसको काट देता हूँ तो ये हो जाएगा 3 8 ज़ा और ये हो जाएगा 10। 5 से काटता हूँ या 2 से काटता हूँ, 2 5 ज़ा 2 4 ज़ा, 5 से इसको काटूंगा तो ये हो जाएगा 15, और 15 इंटू 4 क्या हो जाएगा, 15 इंटू 4 हो जाएगा 60। और ये मेरे पास क्या है सेकंड आया, क्योंकि सब कुछ सेकंड में चल रहा था देखो, है ना। तो 60 सेकंड मतलब हो जाएगा 1 मिनट। ये मेरा आंसर हो गया। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं, और सबसे बेस्ट तरीका लेकिन ये है, आपको अगर ये समझ में आता है तो बहुत बहुत बेस्ट तरीका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। काफ़ी टाइम मैंने दिया, लेकिन वो चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट था ऐसे ही, इसलिए मैंने उस पर ज़्यादा टाइम दिया। चलो नेक्स्ट 15 टर्म निकालनी है अपने को, ठीक है। 15 टर्म निकालने का फॉर्मूला होता है एक, इसका फॉर्मूला होता है n equals to a plus n minus 1 और डी। अब ये डी क्या होता है, कॉमन डिफरेंस होता है। और कॉमन डिफरेंस कब, जब एपी की सीरीज हो तब। ये सीरीज एपी की, एपी कैसे मानो, जब कॉमन डिफरेंस सेम हो तो वहाँ अपन बता सकते हैं कि एपी है। अगर 5 5 5 जो भी डिफरेंस चल रहा है, और यहाँ पर आप देखेंगे तो 5 का डिफरेंस, 5 का डिफरेंस, 5 का डिफरेंस, तो इस तरीके से 5 का डिफरेंस चल रहा है, मतलब डी मेरा आ गया है 5, और ए यहाँ पर है फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म मतलब 5, ठीक है। और एन मुझे निकालना कौन सा, 15 टर्म निकालना, इसलिए 15 नंबर का एन है, तो मैं वैल्यू रख देता हूँ, कुछ नहीं करना। ए 15 मुझे फाइंड करना है, ए की जगह 5 प्लस एन माइनस 1 मतलब 15 माइनस 4, 15 माइनस 1 मतलब 14, और डी मतलब कितना 5, ये हो जाएगा कितना 70 प्लस 5 75। तो इस तरीके से आप 75 आंसर निकाल सकते हैं। आपको समझ में आ रहा होगा I think. अगर समझ में आ रहा है तो शेयर कर दीजिए। पूरा पेपर लेके आया हूँ, पूरी एग्जैक्ट 20 क्वेश्चन आपके सामने लेके आया हूँ। चलो, मैंने बोला था आपको एज के क्वेश्चन आप कर लेना। देखो एज का चैप्टर नहीं किया तो ये इससे आपका बेसिक थोड़ा बहुत जो भी मेन जो क्वेश्चन आने वाला है इसके अकॉर्डिंग ऐसे आने वाला है कुछ, ठीक है। तो कुणाल और गणेश की बात कर रखी है यहाँ पर, तो इनकी प्रेजेंट एज दे रखी कुणाल और गणेश की, उनका रेशो दे रखा है, और कुणाल और गणेश का रेशो दे रखा है प्रेजेंट एज का कितना दे रखा है कुणाल और गणेश का 3:5। अब 4 साल बाद क्या होता है, 4 साल बाद कुछ घटना होती है और Kunal will be younger than Ganesh by 12 year. अच्छा 4 ईयर। अच्छा आप एक बात बताइए, आपकी एज 15 है और आपकी सिस्टर की एज 19 है, आपके बीच में जो डिफरेंस है आज जो डिफरेंस है वो आने वाले समय में भी क्या 4 ही रहेगा? एग्जैक्टली। चाहे आप इसको 16 कर लो, इसको 20 कर लो, इसको 17 कर लो, इसको 21 कर लो, एग्जैक्ट डिफरेंस में कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। आपकी जो डिफरेंस है दोनों के बीच में जो एग्जैक्ट डिफरेंस आने वाला है उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि जो रेशो आया है इस रेशो में, ये जो रेशो है इनके प्रेजेंट एज का रेशो है, तो इस रेशो का डिफरेंस क्या है 2। हमेशा रेशो का डिफरेंस जो रहेगा, रेशो का डिफरेंस उस हमेशा सेम रहेगा, मतलब कि रेशो का डिफरेंस और उसकी एज का डिफरेंस सेम रहेगा, है ना। तो ठीक है, यहाँ से 2 रेशो आया तो इस रेशो के इक्वल किसके इक्वल कर सकता हूँ मैं, 12 ईयर के इक्वल कर सकता हूँ। ये इसका यहाँ से अपने पास 2 की वैल्यू कितनी आ गई 12, तो 1 रेशो की वैल्यू कितनी आ जाएगी 6। 1 रेशो की वैल्यू अगर 6 है तो 6 3 रेशो की हो जाएगी 6 3 ज़ा, यहाँ से हो जाएगा 18 और ये हो जाएगा 6 5 ज़ा 30। तो मेरे पास जो वैल्यू आई कुणाल और गणेश की, ये एग्जैक्ट प्रेजेंट एज आ गई। तो आपको प्रेजेंट एज ही पूछा था कुणाल की, तो कुणाल की प्रेजेंट एज है 18। वहीं अगर किसकी गणेश की पूछता तो 30 हो जाती। ठीक है, इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक संख्या को 361 से विभाजित किया जाए तो शेषफल, बस 361 से डिवाइड कर रहे हैं, कोई नंबर है 47 उसका रिमाइंडर बच रहा है और यहाँ पर तो एग्जैक्ट पूरी तरह से भाग जा रहा है। अब 361 से डिवाइड करना है और 361 से अगर 47 बच रहा है उसको मुझे 19 से करना, और ये 19 का मल्टीपल है, 361 19 का मल्टीपल है, 19 इंटू 19 होता है, है ना। तो एक काम करते हैं अपन डायरेक्ट ही जो रिमाइंडर आया उसको 19 से डिवाइड कर लो, यहाँ से जो रिमाइंडर बचेगा वही मेरा आंसर आ जाएगा। तो 19 2 38, 38 को माइनस करने पर क्या आ जाएगी, मेरी वैल्यू आ जाएगी 9। एग्जैक्ट क्वेश्चन, ईजी क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, समान त्रिज्या और समान ऊंचाई वाले एक शंकु और एक बेलन के आयतनों के बीच का अनुपात बताना है। देखो इसके लिए थोड़ी सी मेहनत आपको करनी पड़ेगी कि आपको फॉर्मूले सारे जितने भी होते हैं आपको फॉर्मूलाज याद करने पड़ेंगे, और याद करने के लिए उसकी कोई ट्रिक नहीं है। एक बार आप समझ जाएंगे पूरी तरह से सारे फॉर्मूला को तो समझ में आने के बाद याद भी हो जाएगा। लेकिन अभी मैं आपको आंसर बता देता हूँ डायरेक्ट सीधा। कैसे, इसने बोला है कि ratio between the volume of cone, cone का वॉल्यूम जो होता है, अब कोन का वॉल्यूम आपको मालूम होना चाहिए कितना होता है, pi r square h 1/3, 1/3 pi r square h। वहीं जो अपना बैलन का होता है वो होता है पाई are square H. यहाँ से आप कोन और ये है कहीं बैलन, बैलन मतलब कह सकते हो आप सिलेंडर, ठीक है। तो ये रेशो आ जाएगा, इस पूरे से ये पूरा कट जाएगा, तो 1:3 मेरा आंसर आ जाएगा, और यही आंसर इसमें दे रखा है। बहुत सिंपल था, 2 सेकंड में इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन था, लेकिन फॉर्मूलेज याद होने चाहिए, अगर फॉर्मूलाज याद नहीं है तो ये क्वेश्चन नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा है कैलकुलेटिव मिस्टेक होने के चांसेस ज़्यादा है, इसलिए इसको पूरा पूरा करने की कोशिश करें। 27, इसको मैं 3 की पावर 4 ही रहने देता हूँ फिलहाल में, ठीक है। और ये हो जाएगा 3 की पावर माइनस में है तो इसको मैं प्लस में लाने के लिए 1 अपॉन कर देता हूँ। 1 अपॉन 3 की पावर कितना हो जाएगा, प्लस में 5/3 हो जाएगा, ठीक है। इसी अकॉर्डिंग ये आप देखेंगे अगर किसी के नंबर के ऊपर रूट लगा देते हैं इसका मतलब होता है 3 की पावर 1/2, लेकिन अगर किसी नंबर के ऊपर अपन क्यूब लगाते हैं तो इसका मतलब होता है 3 की पावर 1/3। वहीं इसके ऊपर अगर कोई कुछ होता है जैसे कि इसके ऊपर पहले से स्क्वायर है तो इसका मतलब हो जाएगा 3 की पावर ये 2 अंदर है और ये बाहर से 3, इस तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा आप देखेंगे, ये तो मैंने सारी समरी दी है, यहाँ से क्या हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 1 अपॉन 1 अपॉन क्यों कर रहा हूँ क्योंकि माइनस में इसको नीचे लाने के लिए 3 की पावर 7 अपॉन में 3, ठीक है। और साथ में मेरे 3 की पावर 4 भी है तो मैं इसको इंटू में 3 की पावर 4 यहाँ लिख रहा हूँ। अब देखो 3 की पावर 4 से तो 3 की पावर 4 कट हो गया, यहाँ से जो वैल्यू आई है इनको आपको प्लस 3 जब भी इंटू में होता है तो पावर्स क्या हो जाती है, प्लस हो जाती है क्योंकि बेस क्या है इक्वल, तो ये हो जाएगा 5/3 प्लस 7/3 और ये हो जाएगा 12/3, ठीक है। यहाँ से देखिए तो ये 3 की पावर कितना आ जाएगा 4 एग्जैक्ट, और ये ऊपर क्या है 3 की पावर 3 है और नीचे आ गया 3 की पावर 4, मतलब 3 की पावर 3 इंटू 3 की 3 है ना, 3 की पावर 3 से 3 की पावर 3 कट गया तो मेरे पास वैल्यू क्या आ गई 1/3, तो मेरा आंसर हो जाएगा 1/3।
सिंपल। ठीक है दोस्तों, इसके बाद ये एक लास्ट क्वेश्चन है आज का, और ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन मैं मानूंगा, लेकिन मैथ्स में आया तो मैथ्स में करना पड़ेगा। ठीक है, एक कैलेंडर का क्वेश्चन है। 1 अप्रैल, 1 अप्रैल 1998, 1 अप्रैल को क्या था, अप्रैल 1998 को था अपने पास डे था, क्या था, वेडनेसडे। ठीक है, वेडनेसडे था, या मैं इसको हिंदी में लिखूँ, चलो बुधवार था, क्या था। और मुझे निकालना है 25 दिसंबर 1998 को। इसको निकालने का एक ही तरीका है कि आप मंथ के और डेज निकाल लें। 1 अप्रैल, जब मुझे अप्रैल की बात करें, अप्रैल में होते कितने डेज टोटल, अप्रैल में डेज होते हैं 30, लेकिन 1 अप्रैल को मुझे माइनस करना है क्योंकि इनको इसको नहीं गिनना है, तो इसलिए 29 डेज मान लूँगा। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। तो ये यहाँ पर डेज होते हैं कितने, 31 सॉरी, और ये 30 और ये 31, ये भी 31 और ये 30 और ये 31। और अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो एक काम करते हैं, ठीक है, ये 30 इसके, ठीक है, और 31, और ये हो जाएंगे इधर 25 डेज, नवंबर का लिखना है, हाँ नवंबर का लिखना है, ये हो जाएगा 30, और दिसंबर का मुझे लेना है 25 डेज, क्योंकि 25 वाला डेज मुझे फाइंड करना है। तो यहाँ से और डेज निकालेंगे, इसके और डेज कितने हो जाएंगे, 7 से डिवाइड करने पर 1 डे, ठीक है, यहाँ से हो जाएगा 3 डेज, ठीक है, यहाँ से हो जाएगा 2 डेज, 3 डेज, 3 डेज, यहाँ से हो जाएगा 2 डेज, 3 डेज, 2 डेज, और ये 25 से 7 से 4 डेज। अब इन सब का अपने इसमें से भी फिर इन सबको प्लस करके मुझे क्या निकालना है, और डेज। तो मैं एक काम करता हूँ, 7 से डिवाइड करना है मुझे एट the end, तो 7 7 कट कर देता हूँ, 3 2 5, 5 और 2 कितना हो गया 7, तो ये तो कट हो जाएंगे 7 से, है ना। वहीं पर 4 और 3, या इस 4 और 3 को लेता हूँ तो ये हो जाएगा 7, तो कट हो जाएगा, और 3 और 2 5, 3 और 2 5, 5 और 3, 5 और 3 8, 8 और 1 9, कितना हो जाएगा 9/7। तो यहाँ से अपना ऑड डेज निकलेगा 2, डिवाइड करने पर जो रिमाइंडर होता है उसे ऑड डेज कहते हैं। कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 2, 2 डेज, मतलब कि इसका मतलब कि बुधवार के बाद जो अगला 2 दिन के बाद जो आने वाला है वो आने वाला गुरु और शुक्र, शुक्र मतलब होता है फ्राइडे। तो मेरा आंसर हो गया। तो आपको कैसी लगी ये क्लास, इसका रिव्यू आपको देना है। अगर अच्छी लगी है तो इस सीरीज़ को मैं कंटिन्यू रखने वाला हूँ। इसके लिए कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करेंगे, और साथ ही अच्छी लग रही हो तो इसको शेयर भी करेंगे, और सपोर्ट, बिना आपके सपोर्ट के ये वीडियोस आगे नहीं बढ़ने वाले हैं। जितना आप सपोर्ट करेंगे उतना अच्छा है। और ऐसे ही पूरी सीरीज़ जितने भी क्वेश्चन, जितने भी पेपर हैं अभी तक, जितने भी पेपर हुए हैं पटवारी क्वेश्चन के, वो सारे क्वेश्चन पेपर मैं यहाँ लेके आने वाला हूँ। लेकिन इस बार स्क्रीनशॉट ना लेकर, ये स्क्रीनशॉट था, आपको आंसर दिख रहे थे, लेकिन अगली बार आने वाले समय में स्क्रीनशॉट ना लाकर मैं टाइप करके लाने वाला हूँ, ठीक है। तो सपोर्ट कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। Thank you.